दोस्तों, एक समय था मेरे जीवन में जब मैं बहुत परेशान था, बहुत दुखी था, काफ़ी कुछ मैंने खो दिया था, कोई भी चीज़ वर्कआउट नहीं कर रही थी, बार बार सिर्फ नाकामयाबी, परेशानियां और कई सारी परेशानियां एक साथ मेरे ऊपर आ रही थी। उस समय मैं बिल्कुल अनएम्प्लॉयड था। उससे पहले मैं काफ़ी कुछ कर चुका था, बट बिल्कुल सड़क पे आ गया था। ऐसा नहीं कि मैं खाली बैठा था, मैं बहुत कुछ कर रहा था, प्लान कर रहा था, मेहनत कर रहा था, धक्के खा रहा था, सड़कों पे धक्के खा रहा था, वो वो काम कर रहा था जो कभी भी मैंने सोचे भी नहीं थे कि मैं करूँगा, अपने दम पे करूँगा। उस समय मुझे एक मौका मिला कुछ दिन के लिए एक ब्रेक लेके अपने एक रिश्तेदार के यहाँ जाने का। और वो रिश्तेदार है बहुत अमीर, वो हमारे यहाँ से थोड़ा दूर रहते हैं, दूसरे शहर में रहते हैं। तो कुछ दिन के लिए मैं उनके यहाँ गया। बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, बड़ा बंगला, बंगले में गार्डन, सारी सहूलियतें, उनके बच्चे जो मेरी उम्र के हैं, कुछ करने की ज़रूरत नहीं, पार्टी करनी है, मज़े करने हैं, काम पे कोई ध्यान नहीं, एक आध घंटे कुछ काम कर लिया कर लिया, बाकी मौज करो। हर शाम पार्टी होती थी, शॉपिंग करते थे, कहीं घूमने निकल गए। तो मैं कुछ दिन उनके साथ रहा और उन्होंने बड़ी इज्जत से मेरे को रखा, सारी सुख सुविधाएं उपलब्ध कराई, अच्छे अच्छे व्यंजन बनाए, अच्छी अच्छी जगह घुमाया, लग्जरीज को एंजॉय करवाया। बड़ा अच्छा लगा वहाँ पे। और दोस्तों, जब मैं वहाँ से वापस लौट रहा था ना, मन बड़ा विचलित, बड़ा परेशान हो गया। अपनी लाइफ की याद आ गई जिसको मुझे जीना था, जहाँ पे कंप्लीट अनसर्टेनिटी थी, कुछ नहीं पता क्या होगा, सब खत्म हो चुका था, एक एक चीज दोबारा खड़ी करनी थी, बहुत सारे डाउट्स थे, शंकाएं थी, बहुत सारी नजरें मुझे देख रही थी। तो जब उस लाइफ का एहसास हुआ और जो दो तीन दिन मैंने लाइफ जी, या वो जो जीवन वो इंसान जी रहे थे, वो लोग जी रहे थे, उसका मुझे एहसास हुआ, तो मेरे दिमाग में किसी भी आम इंसान की तरह कंपैरिजन चलने लगे कि यार ये लोग कितने लकी हैं, कितने अच्छे हैं, इनके कर्म हैं, इनको कैसा जीवन मिला है, कोई टेंशन नहीं, कोई सिर पे बोझ नहीं, कोई आगे का डर नहीं, चैन से जियो, चैन से सो, घूमो फिरो, शॉपिंग करो, सारी सुख सुविधाएं हैं। और एक मेरे को जीवन मिला है, इतनी मेहनत करते सराते भी बार बार फेलियर्स आ रहे हैं, बार बार नाकाम हो रहा हूँ, सब गलत ही गलत होए जा रहा है, कहाँ से कहाँ पहुँच गया, मेरे पास भी काफ़ी सुख सुविधाएं थी, सब खत्म हो गई, सब बिक गया, सब शून्य हो गया है। मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, मुझे ऐसा जीवन क्यों नहीं मिला, काश मैं उसका जीवन जी पाऊं। सबसे खराब ख्याल तो ये था जब मुझे लगने लगा काश मैं उसका जीवन जी पाऊं।
और दोस्तों, इस कंपैरिजन के चक्कर में अगले कुछ दिन मैंने बिल्कुल बर्बाद कर दिए। बहुत ही ज़रूरी वो दिन थे, मुझे बहुत मेहनत करनी थी, स्ट्रगल करनी थी। अगले कुछ दिन मैं कुछ भी नहीं कर पाया। पूरे दिन सिर्फ दिमाग यही चलता रहता कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, मुझे ऐसा जीवन क्यों नहीं मिल सकता। इन्हीं बातों में दिमाग उलझा रहा, मेहनत ही नहीं कर पाया। और मेहनत ना करने से नुकसान बढ़ते चला गया, परेशानियां बढ़ते चली गई, गिल्ट बढ़ता चला गया। फिर दोस्तों एक रात को मुझे सपना आया, बड़ा दिलचस्प सपना था। मैं उस इंसान की जगह पे पहुंच गया, मुझे उस इंसान का जीवन जीने को मिल गया जहां पे पैसा ही पैसा था, लग्जरी लग्जरी थी, कुछ नहीं कर रहा था, बस ऐश करनी थी। जिस जीवन की मैं इतनी ज्यादा कामना कर रहा था, मेरे स्वप्न ने उस स्वप्न को असलियत में तब्दील करके मुझे दिखा दिया। और सपने में तो हम यही सोचते हैं ना कि सब कुछ असलियत है, हमें ये थोड़ी एहसास होता है कि सब नकली है, बहुत कम एहसास होता है। तो मैंने उसके जीवन को जिया, मैं उसके जीवन को जी रहा था, सपने में जिए जा रहा था। पर दोस्तों मैं खुश नहीं था। जिस सब की मैं कामना कर रहा था, जिसकी वजह से मैं थम गया था, रुक गया था, मैं उस सबसे खुश ही नहीं था। जहां सुबह उठने की टेंशन नहीं है कि ये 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 काम करने हैं, जहां दिमाग में कर्म नहीं घूम रहे, जहां स्ट्रगल नहीं है, चैलेंजेस नहीं है, ऊंचाई नीचाई नहीं है, ऐसा जीवन जीते जीते मैं बोर हो गया, उस सपने में ही बोर हो गया, परेशान हो गया, विचलित हो गया कि क्या करूं, बस ऐसे ही जीते रहूंगा, सुखों को भोगते रहूंगा, एक दिन मर जाऊंगा। मेरी कहानी का तो कोई मतलब ही नहीं है, बस एक डेड एंड बन गया है, एक स्ट्रेट लाइन बन गई है, कोई ऊपर नीचे नहीं, कोई रोलर कोस्टर राइड नहीं, कोई चैलेंज नहीं। और दोस्तों जब मैं उस सपने से जागा तो मुझे एहसास हुआ कि जो मेरा जीवन है वो मेरे लिए बना है, जो उनका जीवन है वो उनके लिए बना है। मैं ऐसा इंसान हूं ही नहीं, मैं ऐसा इंसान हूं जिसको लाइफ में एक्टिविटी चाहिए, एक्टिवनेस चाहिए, एक्सपीरियंसेस चाहिए, स्ट्रगल चाहिए। स्ट्रगल से दुखी हर इंसान होता है, मैं भी होता हूं, लेकिन चाहिए मुझे वही ताकि मैं कुछ सीख पाऊं, बेहतर बन पाऊं, मजबूत बन पाऊं। लाइफ में स्ट्रगल या चैलेंज दिख रहे हैं तो मैं मोटिवेटेड हूं, प्रेरित हूं, सब कुछ सही हो जाएगा तो मुझे ऐसा लगेगा मेरी लाइफ खत्म। उस सपने के जरिए प्रकृति ने मुझे एहसास दिलाया कि मेरा कंपैरिजन, मेरी सोच गलत थी, मेरा जीवन भी अच्छा है, मेरे स्ट्रगल अच्छे हैं, ये मेरी कहानी को एक इंटरेस्टिंग शेप दे रहे हैं, ये मेरे लिए बने हैं, टेलर मेड है। मेरा मन ऐसा ही है, मेरा जीवन ऐसा ही है, मेरी सोच ऐसी ही है, मेरा जीवन जीने का तरीका ऐसा ही है कि मुझे यही चाहिए।
इनका सामना कर कर के ही मैं एक अच्छा जीवन जी पाऊंगा, खुश रह पाऊंगा, छोटी छोटी सक्सेस को एंजॉय कर पाऊंगा। मुझे इतनी लग्जरी, इतनी स्ट्रेट फॉरवर्ड लाइफ चाहिए ही नहीं। फिर मैंने इसे अपनी लाइफ से कनेक्ट किया। अगर सीधी सीधी लाइफ चाहिए होती तो मैं बड़े बड़े फैसले लेता ही क्यों, मैं अपनी नौकरी छोड़ता ही क्यों, मैं स्ट्रगल करके लव मैरिज करता ही क्यों। मेरा जन्म ही चैलेंजेस को लेने के लिए हुआ है। और मैंने अपने आप को कमिट किया कि जीवन भर चैलेंज आते रहेंगे, मैं उनका सामना करते रहूंगा। यही मेरा जीवन है, यही मेरे जीवन की अच्छाई है। मैं इसलिए ही बना हूं। मेरी लाइफ यूनिक है, मेरी लाइफ ऐसी ही है। मुझे कोई और नहीं बनना, मुझे किसी और से कंपैरिजन करके खुद को रोकना नहीं है, खुद को थामना नहीं है, खुद के जीवन को बेकार नहीं बनाना, अपने जीवन की वैल्यू करनी है, सर्वोपरि रखना है, अपने जीवन के लिए जीना है और कर्म करते रहने हैं। और दोस्तों उसके बाद से मैं फिर से एक्साइटेड होके, प्रेरित होके स्ट्रगल्स में वापस लौट गया, धक्के खाने शुरू कर दिए। और आज वो जो फेज़ है, वो जो टाइम है, वो मेरी सबसे अच्छी यादों में से एक है और मुझे मजबूती देता है, स्ट्रांग बनाता है। Thank you दोस्तों।